पूरा देश देख रहा है भगवान शिरी राम के मंदिर का शिला न्यास उसकी शुरुवात भूमी पूजन की कारवाही कल 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में होगी भगवान शिरी राम के मंदिर निर्मान को लेकर अखिल भारतिये कॉंग्रेस कमेठी की महासचिव उत्र प्रदेश की प्रभारी श्रीमती प्रियांका गांधी वड्रा द्वारा एक विशेश व्यक्तव्ये एक विशेश बयान जारी किया जा रहा है मैं आपको वो बयान पढ़कर बता रहा हूँ दुनिया और भारतिये उप महाद्वीप की संस्कृती में रामायन की गहरी और अमिट छाप है भगवान राम, माता सीता और रामायन की गाथा हजारों वर्षों से हमारे संस्कृतिक और धार्मिक स्मृतियों में प्रकाश पुंज की तरह आलोकित है भारतिये मनीशा रामायन के प्रसंगों से धरम, नीती, कर्तव्वे परायनता, त्याग, उदारता, प्रेम, पराकरम और सेवा की प्रेरणा पाती रही है उत्तर से दक्षिन, पूरप से पश्शिम तक रामकथा अनेकों रूपों में स्व्यम को अभीव्यक्त करती चली आ रही है शिरी हरी के अंगिनत रूपों की तरह ही रामकथा हरी कथा अनंता है युग युगांतर से भगवान राम का चरित्र बारतिय भूभाग में मानवता को जोडने का सूतर रहा है भगवान राम आश्रे हैं और त्याग भी राम सबरी के भी हैं और सुगरीव के भी राम वालमिकी के भी हैं और भास के भी राम कंबन के भी हैं और एशु तच्छन के भी राम कबीर के हैं तुलसी दास के हैं रै दास के हैं सबके दाता राम हैं गांधी के रगुपती रागव राजा राम सबको सम्मत्ती देने वाले हैं वारिस अली शाह तो कहते हैं जो रब है वही राम है राश्ट्रकवी मेथली शरण गुप्त राम को निर्बल का बल कहते हैं तो महापराण निराला कोट वह एक और मन रहा राम को जो ने ठका कि काल जई पंक्तियों से भगवान राम को शक्ती की मोलिक कलपना कहते हैं राम साहस हैं, राम संगम हैं, राम सयम हैं, राम सहयोगी हैं, राम सबके हैं, भगवान राम सबका कल्यान चाहते हैं, इसलिए वे मर्यादा पुर्शोतम हैं आगे प्रियांका जी ने कहा आगामी पाच अगस 2020 को राम लल्ला के मंदिर के भूमी पूजन का कारिक्रम रखा गया है यानि कल भगवान राम की कृपा से यह कारिक्रम उनके संदेश को परसारित करने वाला राश्ट्रिय एकता, बंधूतव और सांस्कृतिक समागम का कारि क्रम बने जैसिया राम प्रियांका गांधी वड्रा इसकी एक प्रतिलिपी हम आपको बहुत जल्द लोकेश जी के माध्यम से दे देंगे धन्यवाद